दोस्तों, आज मैंने सोचा था कि इस वीडियो पर Deepika Padukone और Kangana Ranaut की फोटो छाप दूंगा, थंबनेल पर छाप दूंगा ताकि आप लोग क्लिक करें और देखने आए। लेकिन ये वीडियो बॉलीवुड के बारे में नहीं है। मैं आपको थोड़ा सा बैड न्यूज़ देने वाला हूं, लेकिन आपको बोर नहीं करूंगा। आप इस वीडियो को जरूर देखिए। ये वीडियो हमारे अन्नदाताओं को लेकर है, किसान भाई बहनों को लेकर है। आप थोड़ा 10 मिनट उनके लिए निकाल लीजिए, सुन लीजिए मेरी बातें। जी हाँ, मैं हूं Aunindyo Chakravarty और आप देख रहे हैं Economy का हिसाब किताब। आज के एपिसोड में मैं जो हिसाब लगाऊंगा कृषि का, वो आपको चौंका देगा। तथ्य जो लाऊंगा, डेटा जो लाऊंगा, आंकड़े जो लाऊंगा, वो आपको चौंका देगा और उसके बाद आप थोड़ा सा समझेंगे क्यों हमारे देश के किसान बदहाल हैं। हमारे देश में लगभग 11 करोड़ किसान परिवार हैं और इनमें से दो तिहाई यानी कि सड़सठ प्रतिशत किसान परिवारों के पास एक हेक्टेयर से कम जमीन है। अब आप कहेंगे कि भैया हेक्टेयर शेक्टेयर मुझे समझ नहीं आता है, आप आमदनी बताइए कि एक हेक्टेयर में आमदनी कितनी होती होगी। सिर्फ जमीन से हमें आमदनी की बात समझ नहीं आएगी, ये समझ आएगा कि जमीन उपजाऊ कितना है, वहां पे कौन सा फसल बनता है, सिंचाई कैसी है, बिजली कितनी आती है ताकि वाटर पंप चल सके, कौन सी बीज लगती है, कितना फर्टिलाइजर मिलता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि एक हेक्टेयर की जमीन पर क्या बन सकता है और उससे कितनी आमदनी होगी। खैर, हम गेहूं की बात ले लेते हैं। अगर हम गेहूं एक पंजाब के खेत में देखें तो एक हेक्टेयर खेत में औसतन, एक हेक्टेयर के खेत में औसतन लगभग 50 क्विंटल गेहूं पैदा किया जा सकता है। वही अगर मैं उत्तर प्रदेश में जाऊं, उत्तर प्रदेश में अगर मैं जो जहां पर सिंचाई अच्छी है वहां देखूं तो पैदावार उतना ही होता होगा, लेकिन बहुत उत्तर प्रदेश के ऐसे जगह हैं जहां पे पानी कम है, वहां पर जो यील्ड निकल कर आता है वो एक हेक्टेयर से लगभग 35 क्विंटल के आसपास आता होगा। अब आप देखिए कि MSP नया न्यूनतम सपोर्ट प्राइस सरकार ने, मोदी सरकार ने अनाउंस कर दिया है। उस रेट पर यानी 1975 रुपए प्रति क्विंटल के रेट पे अगर मैं देखूं तो पंजाब का जो किसान है उसको एक हेक्टेयर गेहूं उगाने से आज की डेट पर लगभग 1 लाख रुपए मिलेंगे। जो यूपी का किसान है उसको लगभग 70,000 रुपए मिलेंगे। ये मैं मोटा-मोटा तौर पे आपको बता रहा हूं। आप कहेंगे कि भैया ये एक लाख रुपए, सत्तर हजार रुपए, ये कोई कम पैसे थोड़ी ना होते हैं। आप कह रहे हैं किसान बदहाल है, कहां बदहाल है? एक लाख रुपए मिल रहा है, वो कम थोड़ी ना होता है। आप देख लीजिए लोगों का आय कितना है शहर में भी। पहली बात है, याद रखिए ये एक पूरे सीजन का आय है, पूरे सीजन का आय है जिसमें मतलब लगभग छह महीनों के काम करने के बाद ये आय होता है। और ऊपर से आपको खर्च भी तो हटाना पड़ेगा ना किसान का। जैसे किसी भी बिजनेस में मुनाफा जो काउंट किया जाता है, जो असली आमदनी है वो खर्च हटाने के बाद किया जाता है। सिर्फ न्यूनतम सपोर्ट प्राइस देखने से नहीं होगा, खर्च कितना हुआ उसको देखना पड़ेगा। सरकार खुद एक डेटा पब्लिश करती है जिसको कॉम्प्रिहेंसिव कॉस्ट कहते हैं, जिसमें किसान के सारे खर्चे डाले जाते हैं। अगर मैं देखूं तो इस साल का जो डेटा हमारे सामने आया हुआ है वो मज़ेदार भी है, क्योंकि पंजाब में जहां पर खेती करना ज़्यादा आसान है, वहां पर जो खर्चा पड़ता है एक किसान को हर क्विंटल गेहूं उगाने में वो लगभग तेरह सौ रुपए के आसपास पड़ता है। थोड़ा बहुत कम, लेकिन लगभग तेरह सौ रुपए के आसपास इस सीजन में पड़ा है। वहीं अगर मैं यूपी में देख लूं तो वो पंद्रह सौ साठ रुपए प्रति क्विंटल के आसपास पड़ता है। तो इसका कारण जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि यूपी में जो यील्ड है वो कम है, तो एक ही खेत में अगर ज्यादा यील्ड होगा तो पर क्विंटल कॉस्ट उनका कम हो जाएगा। अब मुनाफा कैलकुलेट करते हैं। पंजाब में आप मुनाफा देखिए कितना पड़ेगा। मैंने आपको कहा कि 50 क्विंटल के आसपास एक हेक्टेयर में बनेगा, एक लाख का उसका रिटर्न है। अगर मैं कॉस्ट हटा दूं तो पंजाब के किसान के पास एक हेक्टेयर जमीन पर गेहूं उगाने से लगभग पैंतीस हजार रुपए बाकी रहेंगे, खर्च हटाकर लगभग पैंतीस हजार रुपए। वही अगर मैं यूपी के किसान का देखूं तो जस्ट लगभग पंद्रह हजार के आसपास, बस पंद्रह हजार के आसपास उनके पास रहेगा। अगर मैं आपको दो हज़ार सत्रह का डेटा लेकर बताऊं तो उस सर्वे से हमें पता चलता है कि जिन लोगों के पास एक हेक्टेयर से कम जमीन है, औसतन कृषि से उनकी आय सिर्फ 25 प्रतिशत होती है। उनकी मासिक आय औसतन साढ़े सात हजार रुपए है, मासिक आय साढ़े सात हजार रुपए है। मैं ये आपको डेटा 2017 का बता रहा हूं और आज आकर वो थोड़ा बढ़ गया होगा, लेकिन उनको कृषि से सिर्फ कृषि से सिर्फ औसतन 25 प्रतिशत आय होता है। इस लिमिट को मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूं, मैं एक हेक्टेयर को दो हेक्टेयर में ले जाता हूं। देश के सत्तासी प्रतिशत कृषि परिवार, सत्तासी प्रतिशत कृषि परिवारों के पास जमीन दो हेक्टेयर से कम है और उससे जो आय होता था 2000, ये मैं 2017 की फिर से बात कर रहा हूं, आय जो होता था वो 8000 से थोड़ा ज्यादा आय औसतन हर परिवार को मिलता था कृषि पूरा टोटल। और उनका जो कृषि से आया था वो लगभग चौबीस सौ रुपए से थोड़ा ज्यादा, यानी कि इकतीस प्रतिशत उनकी जो मासिक कुल आय है वो कृषि से आता था। यानी आप फिर से समझ रहे हैं ना कि क्यों देश के किसान सोचते हैं कि कृषि नहीं करना चाहिए, लोग गांव से निकलना चाहते हैं, क्यों घर छोड़कर, घर में परिवार छोड़कर गांव से किसान आकर हमारे शहरों में आकर दर दर ठोकरे खाकर कहीं पे कोई घर बना रहे हैं, कहीं पे कोई दूसरा काम कर रहे हैं, कहीं पे कोई खोंचा बिठाकर पकौड़े तल रहे हैं, इसलिए क्योंकि कृषि से उनका नहीं चल सकता है। अब मैं जो आपको बता रहा हूं कि 2017 में देश के सत्तासी प्रतिशत कृषि परिवारों की आय औसतन 8000 से थोड़ा ज़्यादा था। आज के डेट पर 2020 हो गया, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़कर वो नौ हज़ार पाँच सौ रुपये मासिक हो गया होगा, नौ हज़ार पाँच सौ रुपये। इसमें कृषि से आय उतना नहीं है, मैं टोटल आय की बात कर रहा हूं, सब चीज़ों में काम करने करके के बाद साढ़े नौ हज़ार। जैसे मैंने आपको बताया ना, ये सरकारी सर्वे से औसत एक कृषि परिवार में पांच सदस्य देखे गए हैं, पांच सदस्य सारे स्टेट्स को मिलाकर अगर देखा जाए पांच सदस्य, पांच सदस्यों के लिए मासिक आय साढ़े नौ हजार रुपए, यानी कि पर हेड प्रति सदस्य आय कितना बैठता है, उन्नीस सौ रुपए, यानी डेली आय चौसठ रुपए से कम, पूरा दिन का खर्चा सब कुछ मिलाकर चौसठ रुपए में चलाना पड़ता है सत्तासी प्रतिशत कृषि परिवारों के लोगों को। और कृषि से एवरेज आय उनकी कितनी आती है, जैसे मैंने कहा इकतीस प्रतिशत अगर है तो सिर्फ बीस रुपए। कृषि से यानी कि खेती से, खेती करने वाले हमारे देश के किसान सत्तासी प्रतिशत ऐसे परिवार, उनमें औसतन पर हेड आय सिर्फ बीस रुपए प्रतिदिन। अब आप सोच लीजिए बीस रुपए में क्या होगा, इसका मतलब है कृषि पर वो नहीं डिपेंड कर सकते हैं और इसीलिए वो ज्यादा पैसे की मांग करते हैं। इसीलिए वो कहते हैं कि न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है वो आप बढ़ाइए, इसलिए कि हमें ज्यादा पैसा दीजिए। सर मोदी सरकार क्या कह रही है? मोदी सरकार कह रही है कि देखिए ये जो सारा प्रॉब्लम है ना, ये इसलिए है कि बड़ी कंपनियां वहां पर जाके किसानों से सीधा खरीद नहीं पाती, प्राइवेट जो है वो खरीद नहीं पाती है। अब कानून ऐसा बना हुआ है कि सब कुछ किसान को जाकर सरकारी रेगुलेटेड मंडी में बेचना पड़ेगा और उन मंडियों में बिचौलिए, कमीशन एजेंट, आड़तियों का दबदबा है, वो किसान को पीसकर उनसे पैसा बटोर लेते हैं। इसलिए नए कानून ने क्या किया है, ये APMC को बाईपास कर दिया है। उन्होंने कहा है कि अब किसान कहीं पर भी किसी को भी फ्री में बेच सकते हैं।
अब आपको लगेगा फिर तो अच्छी बात है कि जो बिचौलिए हैं उनका गेम खत्म है, है ना, तो किसी को भी आप बेच सकते हैं। भैया बीजेपी, ये जो मोदी सरकार ने खुद ही एक कमीशन बिठाई थी, शांता कुमार जी उसके हेड थे, उनका जो रिपोर्ट है वो साफ कहता है कि हमारे देश में सिर्फ छह प्रतिशत, छह प्रतिशत से भी कम कृषि परिवार ऐसे हैं जो APMC रेगुलेटेड मंडी तक पहुंच पाते हैं, जो ऐसी मंडी तक पहुंच पाते हैं। जिस मंडी को विलन बनाया गया है वहां तक सिर्फ 6% लोग पहुंच पाते हैं। और साथ में एक और चीज आप देखिए, ये जो 6% पहुंचते हैं वो भी अपना पूरा जो प्रोड्यूस है, पूरा जो फसल है वो MSP पर नहीं बेच पाते। वो भी 27 से 35 प्रतिशत, 27 से 35 प्रतिशत के आसपास, सीजन पर डिपेंड करता है, रिपोर्ट कहता है, उतना ही वो MSP पे बेच पा रहे हैं। मतलब 6% परिवार अपने टोटल प्रोड्यूस का सिर्फ 27 से 35 प्रतिशत एपी MSP पे बेच पाए हैं। क्या फिर MSP गलत है, APMC गलत है? इसको समझने के लिए सिर्फ हम देख लेते हैं कि जहां पर MSP ज्यादा मिलता है किसानों को वो है पंजाब, और जहां पर MSP नहीं मिलता है, जहां पर मंडियां ज्यादा हैं वो है पंजाब, जहां पर मंडियां नहीं हैं वो है यूपी। सरकारी आंकड़ा 2017 का हमें कहता है कि पंजाब में औसतन किसान का आय तेईस हजार से ज्यादा है, 2017 में तेईस हजार से ज्यादा था। वही अगर मैं यूपी देख लूं <clears throat> जहां पे मंडी कम है और MSP भी कम मिलता है, वहां पे आय 6700 से कम है। तो आप देख लीजिए कि जहां पे मंडी ज्यादा है APMC का, MSP ज्यादा मिलता है, वहां पे लगभग चार गुना, साढ़े तीन से चार गुना ज्यादा आय किसान का है। फिर भी मंडियां पंजाब में कम है। अब देखिए 2004 में, आज से 16 साल पहले, नेशनल कमीशन फॉर एग्रीकल्चर ने सुझाव दिया था कि हमारे देश में हर 80 स्क्वायर किलोमीटर में एक मंडी होना चाहिए ताकि हर किसान को चांस मिले, अपॉर्चुनिटी मिले, वो अपना जो फसल है वो मंडी में जाके बेच सके और सरकारी दाम उनको मिल पाए। पंजाब जहां पे सबसे ज्यादा है मंडियां, वहां पर भी 118 स्क्वायर किलोमीटर में एक मंडी था। 2017 का आंकड़ा है ये, जब का डेटा हमारे पास है। 2017 में बाकी देश का हम औसत ले लेंगे तो आज चौंका देने वाला औसत है। 434 स्क्वायर किलोमीटर में एक मंडी है, 434 स्क्वायर किलोमीटर में एक मंडी है। तो सरकार को क्या करना चाहिए था? मंडी बढ़ाने चाहिए थे। आज अगर हमारे देश में 7000 मंडी के आसपास है तो वहां पे 42,000 मंडियों की जरूरत है हमें, वो बढ़ाना चाहिए था। MSP बढ़ाना चाहिए था। किसान कहते हैं कि हमें पूरा MSP नहीं मिलता है। किसान एमएस APMC मंडी में किसान को MSP मिले, वो लॉ बनाना चाहिए था, कानून बनाना चाहिए था। ये नहीं कि जहां ऑलरेडी 94 परसेंट चौरानवे प्रतिशत किसान परिवार प्राइवेट को वैसे ही बेचते हैं, वहां पे प्राइवेट सेक्टर को और भी बढ़ावा दिया जाए। खैर, मैं आपकी बात करूंगा कि आप अगर जय जवान जय किसान इस नारे में विश्वास रखते हैं, इसको बार बार कहते हैं, तो किसानों के हक के लिए थोड़ा सा बोलिए, थोड़ा सा लड़िए। क्यों मैं जय जवान जय किसान के साथ जय जवान इसलिए जोड़ रहा हूं कि आप जानते हैं कि ज्यादातर जवान जो हैं वो किसान के बेटे होते हैं। तो आप जो है ये तथ्य थोड़ा दूर दूर तक फैलाइए, इतना तो कर सकते हैं, दस मिनट निकाल सकते हैं, अपने दोस्तों तक पहुंचा सकते हैं कि ये है किसानों का असली हाल, ये है सिचुएशन हमारे देश के खेती का। आप दस मिनट लगाइए, पंद्रह मिनट लगाइए, इतना कर दीजिए। उसके बाद जाइए वापस वही बॉलीवुड की राजनीति गोदी मीडिया पर देख लीजिएगा।